बुधवार को हुई मतगणना में कांग्रेस उम्मीदवारों ने एक तरफा जीत हासिल करते हुए भाजपा शिवसेना प्रत्याशियों को पराजित कर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जश्न मनाया। जहां शिवसेना प्रत्याशी दूसरे नंबर पर मतदान पाने में कामयाब रही तो भाजपा इस चुनाव में पिछड़ती हुई तीसरे नंबर की पार्टी बनी। करभान एक समय भाजपा का गढ़ माना जाता था, पर पिछले चुनाव को देखते हुए वहां पर कांग्रेस ने अपना कब्जा जमाते हुए ग्राम पंचायत में भी सत्ता हासिल की। आज फिर से करभान ने जिला परिषद चुनाव में करभान क्षेत्र के मतदाताओं ने अहम भूमिका निभाते हुए भारी मतदान करते हुए कांग्रेस उम्मीदवार को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई, जिसमें सुरेश भक्ति, सरपंच हेमराज दरने, उप सरपंच लांजीवार के साथ कार्यकर्ताओं ने कड़ी मेहनत कर प्रचार किया था। 2000 की बढ़त लेते हुए अंचॅना भोयर ने शिवसेना प्रत्याशी को पराजित किया। वहीं भाजपा प्रत्याशी तीसरे नंबर पर मतदान पाने में कामयाब रहे। सुबह मतगणना स्थल पर भारी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता जमा हुए थे। जैसे जैसे मतगणना में कांग्रेस उम्मीदवारों को बढ़त मिलने की खबर कार्यकर्ताओं को मिलती गई, तब तक कार्यकर्ता में जोश दिखाई दिया। आखिरकार कांग्रेस उम्मीदवार की जीत का ऐलान होते ही कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर दिखाई दी। बाजे गाजे के साथ जीत पर हर्षोल्लास मनाया गया। विजयी सभा में कांग्रेस नेता चंद्रपाल चौक से जीत हासिल करने वाले प्रत्याशी कांग्रेस के स्थानिक नेतागण ने जीत पर खुशी जाहिर करते हुए यह जीत केंद्र की भाजपा सरकार आम जनता को परेशान कर रही महंगाई से आम जनता परेशान है, सुविधा देने की बजाय लोगों को प्रताड़ित करने में लगी हुई है। इसलिए मतदाताओं ने भाजपा का दामन छोड़ कांग्रेस प्रत्याशी को भारी मतों से जीतने में सहयोग किया। आने वाले दिनों में कांग्रेस सभी चुनाव में जीत हासिल करेगी। वहीं भाजपा महाराष्ट्र से नदारत होते दिखाई देने की बात विजयी सभा में नेताओं द्वारा कही गई, जहां भारी संख्या में कार्यकर्ता मौजूद थे। BCN news के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।